नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आज की नई वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त विजय और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel earn to business. किसान भाइयों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि मटर की खेती को अगेती कैसे लगा सकते हैं और किस तरीके से लगानी चाहिए, और साथ ही में आपको खेत की तैयारी कैसे करनी चाहिए और आपको जो बीज का जो उपचार है वो कैसे करना चाहिए। साथ ही में आपको बीज की जो आवश्यकता पड़ेगी वो पर एकड़ के हिसाब से कितना होना चाहिए, साथ ही में आप बेसल डोज कौन कौन से यूज कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपसे मेरा निवेदन है कि अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले बटन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे कि वीडियो के नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यू मिलते रहेंगे। तो किसान भाइयों, मटर की खेती के लिए जहाँ तक है किसान भाइयों, आप मटर की खेती को सभी प्रकार की मिट्टी में आप लगा सकते हैं, चाहे चिकनी दोमट हो, चाहे बलुई मिट्टी है, चाहे दोमट मिट्टी है। अब बात करते हैं कि जो हमारे खेत की जो मिट्टी का जो पीएच मान है वो कितना होना चाहिए। 5 से लेकर 7.5 तक बीच में होना चाहिए। मटर की जो बुवाई का जो सही समय है वो अक्टूबर से आप नवंबर के बीच में आप लगा सकते हैं। साथ ही में आप अगर अगेती मटर की खेती लगाना चाहते हैं तो सितंबर से लेकर आप अक्टूबर के महीने में कभी भी लगा सकते हैं। और साथ ही में जो आप अगर अगेती मटर की खेती लगाते हैं तो आपको मंडी में जो भाव है अच्छा खासा मिल जाएगा। आप जब देखते हैं कि मंडी में जब भाव होता है 40 पर केजी के साथ 40, 50, 60 रुपये किलो आपको मंडी में आपको भाव देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि खेत की तैयारी को हम कैसे करनी चाहिए और किस तरीके से करनी चाहिए। अगर आप बिना फर्टिलाइज़र के अगर अपनी खेती को करना चाहते हैं, जो कि आप उसमें आप कोई भी रासायनिक पदार्थ नहीं डालना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले आवश्यकता पड़ेगी जो सड़ी गोबर की खाद की आवश्यकता, जो पर एकड़ के हिसाब से 4 से 5 ट्रॉले की आवश्यकता पड़ेगी। तो सबसे पहले अपने खेत की अच्छी तरह जुताई करा लें। जुताई कराने के बाद में उसमें जो सड़ी गोबर की खाद है उसको फैला दें। फिर उसके बाद में उसमें रोटावेटर चलवा दें, जिससे कि उसमें अच्छा खासा भुरभुरापन मिट्टी में आ जाए और मिक्स जो मिट्टी और खाद का जो मिश्रण अच्छी तरह से हो जाएगा। मटर की खेती को अगेती लगाना चाहते हैं, यानी कि सितंबर के महीने में लगा रहे हैं, तो हमें सीड की जो आवश्यकता है वो ज़्यादा चाहिए, क्योंकि अगर हम सितंबर के महीने में मटर की खेती को लगाते हैं तो थोड़ा टेम्परेचर ज़्यादा होता है, जिससे कि हमारी फसल पर प्रकोप आ जाता है। तो इसलिए हमें सीड की आवश्यकता ज़्यादा पड़ेगी। किसान भाइयों, अगर आप सितंबर के महीने में मटर की खेती लगाना चाहते हैं तो आपको 40 से 45 केजी का आपको बीज की आवश्यकता पड़ेगी पर एकड़ के हिसाब से। तो अब बात करते हैं कि जो आपकी जो मटर की खेती के लिए जो उपयुक्त टेम्परेचर जो माना गया है 14 डिग्री सेंटीग्रेड से 28 सेंटीग्रेड उपयुक्त माना गया है। वहीं बात करते हैं किसान भाइयों कि बीज की जो उपचार है, यानी कि बीज को हम उपचारित कैसे कर सकते हैं, कौन कौन से फर्टिलाइजर से कर सकते हैं, जिससे कि उसमें जो कीटनाशक जो लगेंगे वो ना लगें और साथ ही में जो हमारा जो बीज उपचारित हो जाता है तो जल्दी ग्रो करने लगता है। तो आप उसमें 12% की कार्बनडिज्म ले लेनी है और आपको 63% की आपको मैनकाजिम ले लेनी है, जो कि पर एकड़ के हिसाब से आपको पर केजी के हिसाब से आपको मिश्रण करने के बाद में दोनों में, और साथ ही में आपको 5 ग्राम साफ पाउडर लेना है, जिससे कि तीनों का मिश्रण करके आप उसमें बीज में पर केजी के हिसाब से आपको मिश्रण कर लेना है। और मिश्रण करने के बाद में उसको उपचारित कर दें, धूप में उसे अच्छी तरह सुखा लें, धूप में बिल्कुल नहीं सुखाएं अपने बीज को। और अब बात करते हैं कि बीज की जो बुवाई का किस तरीके से हम बुवाई कर सकते हैं। तो बीज को आप दो तरीके से बुवाई कर सकते हैं, एक तो मशीन की सहायता से या हाथ के छिड़काव से। तो अगर आप हाथ के छिड़काव से करते हैं तो सीड की आवश्यकता आपको थोड़ी ज़्यादा पड़ सकती है, अगर मशीन से करते हैं तो आपको कम सीड की आवश्यकता पड़ेगी। अब 35 से 40 केजी आपको बीज की आवश्यकता पड़ सकती है मशीन की बुवाई के अकॉर्डिंग। तो आप जैसे बीज की जो बुवाई करते हैं, बीजों की दूरी हमें कितनी रखनी चाहिए, 4 से 5 सेंटीमीटर की आपको रखने की ज़रूरत है। साथ में जो लाइन से लाइन की दूरी आप रखना चाहते हैं तो 25 से 30 सेंटीमीटर रख सकते हैं। और जो बीज की जो हमारी गहराई है वो ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, मिनिमम से मिनिमम 5 सेंटीमीटर होनी चाहिए, इससे अधिक नहीं होगी तो अच्छा होगा, क्योंकि आपका बीज जल्दी उपज के ग्रो करने में जल्दी टाइम में ग्रो कर सकता है। तो बात करते हैं अब अगर हम बीज को बो देते हैं उसके बाद में हमारे खेत में खरपतवार भी उगाता है, तो खरपतवार को हम कैसे नियंत्रण कर सकते हैं और सही समय पर अगर कर लेते हैं तो हमारी फसल अच्छी तरह ग्रो करती है, जिससे कि हमारी फसल में कोई भी इंसेक्टिसाइड किलर या कोई भी प्रकोप नहीं देखने को मिलता है। तो आप दो तरीके से कर सकते हैं खरपतवार को, एक तो लेबर की सहायता से कर सकते हैं या कोई रासायनिक दवाई का उपयोग करके आप उसमें स्प्रे करके यूज कर सकते हैं। अगर आप खरपतवार को नष्ट करना चाहते हैं तो आपको 1 लीटर में पेंडीमेथिलिन लेनी है, 30 EC की 1 लीटर के साथ में आपको 200 से 250 लीटर के पानी में घोल बना करके स्प्रे कर देना है बुवाई के 4 से 5-6 घंटे के बाद में, जिससे कि आपका जो खरपतवार होगा उस पर नियंत्रण जल्दी से कर सकता है। तो बात करते हैं कि सीड की जो आवश्यकता है, अगर हम मशीन की सहायता से करते हैं तो 35 से 40 केजी आपको बीज की आवश्यकता पड़ेगी। तो आपको मैं उन्नत किस्में भी बताऊंगा किसान भाइयों के उन्नत किस्में हम कौन कौन सी बो सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों आपको मेरा एक सलाह है कि अगर आप अपनी एरिया के अकॉर्डिंग बीज को सिलेक्ट करते हैं तो बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि क्लाइमेट के अनुसार यानी कि तापमान और वहाँ का जो टेम्परेचर है उसके अकॉर्डिंग अगर आप बीज सिलेक्ट करते हैं तो अच्छा है। वैसे मैं आपको 4 से 5 वैरायटी और बता देता हूँ। GS की 10 है और एडवांटा की 10C है और साथ ही में GS10 है और आज़ाद है, AP3 है, बॉनबील है। आप इनमें से कोई सी भी आप वैरायटी चुन सकते हैं। बात करें किसान भाइयों को बेज में जो खाद में कौन कौन से यूज करने चाहिए, कौन से की आवश्यकता पड़ेगी, तो बुवाई में आपको जो फर्टिलाइजर की जो आवश्यकता पड़ी है, आपको SP की आवश्यकता पड़ेगी, MOP आवश्यकता पड़ेगी। साथ ही में आपको SP है वो आप 100 kg वो अपने पर में डालना है। साथ ही में MOP आप 25 kg का एक बोतल है उसकी आपको आवश्यकता पड़ेगी। अगर आप खाद गोबर की खाद नहीं डालना चाहते हैं तो ये खाद अच्छी तरह डाल सकते हैं खेत में। अब बात करते हैं जैसे कि हमारी फसल 20 से 25 दिन जाती है तो उसमें एक बेसल डोज देंगे तो जिससे हमारी फसल अच्छी तरह ग्रो करने लगी, जिससे कि हमें अच्छा खासा उत्पादन भी मिल सकता है। तो उसके लिए आपको यूरिया का एक पैकेट लेना है और साथ ही में माइक्रो न्यूट्रिएंट लेनी है 5 kg और सल्फर 5 kg ले लेना है। तीनों का मिश्रण करके आप मटर का जो जड़ है उसके हाथों की सहायता से उसमें जड़ों में डाल सकते हैं। तो किसान भाइयों, I hope you कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दें। जय हिंद, जय किसान।